दरअसल ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट नाम के एक संस्थान ने कुछ सैटेलाइट इमेज जारी की हैं। है। तवांग वही इलाका है जहां चीन बार बार घुसपैठ की कोशिश करता है। इन सैटेलाइट इमेजेस से पता चला है कि भारत एलएसी की ऊंचाई पर चीन पर
इवन पाकिस्तानियों ने लिखा कि यार मतलब ऐसी कुट लगाई है कि चाइनीज़ की कि उनको समझ ही नहीं आ रही, बिलीव मी मतलब मैं कोई ये नहीं कि पाकिस्तान में बैठ के, लेकिन हकीकत और कहा है कि यार कुट तो पड़ी है चाइनीज़ फोर्सेस को, मतलब आप माने या ना माने लेकिन कूटा बहुत है और अच्छा खासा मतलब नहीं बिलीव मी यकीन करें मैं तो उस दिन वो देख रहा था और मैं अपने फादर को बता रहा था, मैंने कहा बाबा अच्छी खासी धुलाई की है।
आप सोचिए तवांग कुटाई तो पड़ी है, कुटाई तो पड़ी है उमर भाई। एक कोट सुना था कि लात का भूत बात से कभी नहीं मानता है। तो ये जो चाइनीज़ आर्मीज़ है ना, ये लात के भूत थे, ये बात से नहीं मानते।
बिल्कुल।
ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट द्वारा कल जारी किए गए अपने सैटेलाइट इमेज में यह बताया गया है कि किस तरह तवांग में भारतीय सैनिकों ने चीनी सैनिकों की ठुकाई की थी। वह सैटेलाइट इमेज यह भी बताता है कि भारत उस इलाके में कमांडिंग पोजीशन में है। अब पाकिस्तान भी यह मानने लगा कि भारतीय सैनिक चीनी सैनिकों पर भारी पड़े थे। आगे की चर्चा सुनते हैं।
हावी। दरअसल ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट नाम के एक संस्थान ने कुछ सैटेलाइट इमेज जारी की हैं। इन सैटेलाइट इमेजेस से पता चला है कि भारत एलएसी की ऊंचाई पर चीन पर हावी है। भारत एलएसी पर चीन को डोमिनेट कर रहा है और चीन से ज़्यादा अच्छी पोजीशन पर बैठा है। ये सभी बातें सैटेलाइट इमेजेस को देखकर साफ़ तौर पर पता चल रही हैं। सैटेलाइट तस्वीरों से यह भी पता चला है कि भारत ने ज़बरदस्त तरीके से एलएसी पर अपनी तैनाती बढ़ा दी है। तस्वीरों से यह भी सामने आया है कि भारत ने एलएसी के पास सड़कों का जाल बिछा दिया है ताकि ज़रूरत पड़ने पर हथियारों और जवानों की तैनाती की जा सके। आपको बता दें कि एलएसी के पास तवांग इलाके पर भारत की मज़बूत पकड़ है। तवांग इलाका भारत के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। ऐतिहासिक रूप से भी तवांग भारत के लिए रणनीतिक रूप से बेहद ज़रूरी है। तवांग वही इलाका है जहाँ चीन बार बार घुसपैठ की कोशिश करता है। उन्नीस सौ बासठ की जंग के बाद से ही तवांग पर चीन की बुरी नज़रें हैं। उन्नीस सौ बासठ की जंग में ही चीन ने तवांग को हासिल करने की पूरी कोशिशें की। तवांग वही जगह है जहाँ से तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा सबसे पहले भारत पहुँचे थे। भारत लगातार इस पूरे इलाके में इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप
इवन पाकिस्तानियों ने लिखा कि यार मतलब ऐसी कुट लगाई है कि अ, चाइनीज़ की कि उनको समझ ही नहीं आ रही, बिलीव मी मतलब मैं कोई ये नहीं कि पाकिस्तान में बैठ के लेकिन हकीकत बा यही है कि ये वीडियो शुरू-शुरू में हमें भी यही लग रहा था कि शायद कोई लोग इंडिया में हमें बता रहे थे कि यार ये कोई पुरानी वीडियो है, ये इस इंसिडेंट्स की रिलेटेड वीडियो नहीं है। लेकिन <coughs> excuse me with the passage of time जब पता चला तो वो बिल्कुल रियल वीडियो थी और यहाँ पे भी सोशल मीडिया में लोगों ने अ, शेयर किया और कहा है कि यार कुट तो पड़ी है चाइनीज़ फोर्सेस को मतलब आप माने या ना माने लेकिन कूटा बहुत है और अच्छा खासा मतलब नहीं बिलीव मी यकीन करें मैं तो उस दिन वो देख रहा था और मैं अपने फादर को बता रहा था, मैंने कहा बाबा अच्छी खासी धुलाई की है।
आप सोचिए तवांग कुटाई तो पड़ी है, कुटाई तो पड़ी है फ़ख़र भाई।
<laughs> मैंने कहा जो मर्ज़ी आप कह दें, मैं कहा बेशक चाइना हमारा दोस्त है या जो भी है लेकिन मैंने कहा ये मैंने फिर भी वीडियो उनको दिखाई, तो मैंने कहा बाबा कुटाई अच्छी खासी हुई है और मैंने कहा इतना मारा, मैं कहा गोली कोई नहीं चलाई। मैं कहा डंडों से मार-मार के ना जिसे कहते हैं ना सर्कल कर दिया था पूरे को और वो मतलब लैंग्वेज भी उनको समझ नहीं आ रही, उनको हिंदी नहीं आ रही और यकीनन मेरे ख़्याल में इंडियन फ़ौजियों को चाइनीज़ नहीं आएगी, क्योंकि मुश्किल लैंग्वेज है समझ जी, जी।
हाँ। देखिए मैं तो मैं तो फ़ख़र भाई मैं तो हमेशा बिहार जाते रहती हूँ, स्टेट बिहार, हमेशा किसी ना किसी काम के लिए या केस से रिलेटेड या किसी मीटिंग्स के लिए मैं बिहार जाते रहती हूँ।
हुँ। हुँ।
तो वहाँ पर मैंने एक कोट सुना था कि लात का भूत बात से कभी नहीं मानता है। तो ये जो चाइनीज़ आर्मीज़ है ना, ये लात के भूत थे, ये बात से नहीं मानते थे।
बिल्कुल।
तो इसलिए इनको लाठी, डंडा, थप्पड़, मुक्का, घुस्सा, लात, जूता से ही इनको समझाना पड़ा। और रिएक्शन हम लोगों को सबसे ज़्यादा मिला है पाकिस्तान से, चाहे वो बिलावल जी हो, चाहे वो शाज़िया जी हो।
हुँ।
इतनी उत्तेजित हो गई, इतनी उत्तेजित हो गई कि उन्होंने अपने मंत्रालय के चेयर पे बैठ करके उन्होंने धमकी दे डाली कि उल फूल ना बके, हम न्यूक्लियर रखते हैं।
हुँ।
अरे रखते हैं तो रखते हैं, डरा किसको रहे हो आप? हम भी हिंदुस्तानी हैं, हम नहीं डरते किसी से भी।
भारत चीन के बीच जो सीमा है वह 3440 किलोमीटर लंबी है, जिसे एलएसी यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहा जाता है, जबकि भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा है उसे एलओसी यानी लाइन ऑफ कंट्रोल कहा जाता है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल इसलिए कहा जाता है क्योंकि भारत और चीन के बीच जो सीमा है उस पर दोनों पक्षों का अलग-अलग दावे हैं, इसलिए इसे अंतर्राष्ट्रीय सीमा न कहकर एलएसी कहा जाता है। भारत और चीन के बीच पांच महत्वपूर्ण क्लैशेज हुए हैं और पांचों क्लैशेज में एक को छोड़कर यानी उन्नीस सौ बासठ में भारत की चीन के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। हालांकि उसके कई कारण हैं, लेकिन जो दो प्रमुख कारण यह है कि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ था और अभी अपने विकास के कार्यों में ज़्यादा ध्यान दे रहा था, सामरिक शक्ति से अपने को मजबूत बनाने के लिए कोशिश नहीं कर रहा था और चूंकि भारत के पास आर्थिक अवस्था भी वैसी नहीं थी कि भारत अपने लिए सैनिक साजो सामान को प्रोक्योर करे और चीन के तरफ से भारत को डर भी नहीं था, क्योंकि भारत जब स्वतंत्र हुआ तो हिंदी चीनी भाई भाई पंचशील का नारा दिया गया। भारत और चीन के बीच, दोनों देशों के बीच अच्छे संबंध थे। पाकिस्तान के साथ थोड़ी सी गड़बड़ थी, लेकिन पाकिस्तान का भी उस समय इतना डर नहीं था। इसलिए भारत चाहता था कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद विकास के डगर की ओर बढ़े और भारत ने कोशिश भी किया, लेकिन भारत की पीठ में चीन ने हिंदी चीनी भाई भाई कहकर छुरा भोंका। हालाँकि उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री, तत्कालीन प्रधानमंत्री स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू थे और उनका जो रुझान था, या यह कह सकते हैं कि चूँकि हार हुई थी तो हमारा राजनीतिक नेतृत्व में भी प्रबल इच्छा शक्ति का अभाव था। साथ ही हमारे सामरिक शक्ति का जो नेतृत्व था, सैनिक नेतृत्व था, वह भी उतना सबल नहीं था, क्योंकि उस समय हमारे देश के चारों तरफ जितनी भी सरकारें नई नई बनी थी उन सारे में सैनिकों का ज़्यादा प्रभाव था। बहुत जगह मार्शल लॉ लगाकर सैनिक शासक ही सत्ता में आ गए थे। इसलिए भारत के लगता है कि उस समय का जो तत्कालिक नेतृत्व था वह समझता था कि सैनिकों पर कंट्रोल रखा जाए और इसलिए मनमानी करने में यानी राजनीतिक नेतृत्व का ज़्यादा इंटरफेरेंस था। और कहा जाता है कि जो उस सीमा पर लड़ने के लिए जनरल कौल अपॉइंट किए गए थे वे आर्मी सर्विस कोर के थे, यानी जो साजो सामान सामान मिलिट्री कैंटीन आदि व्यवस्था को देखते थे और उन्हें केवल राजनीतिक नेतृत्व के निकटता के कारण उस एरिया का कमांडर बना दिया गया था। हालाँकि यह तो अब बीती बातें हुई, अब उसको फिर से उखाड़ने, गड़े मुर्दे उखाड़ने जैसा है। लेकिन उन्नीस सौ बासठ के बाद फिर उन्नीस सौ सड़सठ में जो नाथुला दर्रा पर भारत और चीन के बीच क्लैश हुआ, बीबीसी या अन्य समाचार माध्यमों माध्यमों के बारे में से जो खबर मिलता है या आप देख भी सकते हैं कि उसमें चीन के 400 से ज़्यादा सैनिकों को जान से हाथ धोना पड़ा था, जबकि भारत को 70 से 80 सैनिक ही भारत के तरफ से शहीद या वीर गति को प्राप्त हुए थे। इसके बाद फिर 1975 में चीन के साथ भारत का क्लैश हुआ और उसमें भी चीन को भारी मुँह की खानी पड़ी। इसके बाद फिर एक और क्लैश बीच में चीन द्वारा उन्नीस सौ पचासी छियासी के आसपास हुआ और उसमें भी चीन को मुँह की खानी पड़ी। फिर गालवान घाटी में चीन और भारत के बीच क्लैश हुआ और उस समय भी संबंध भारत के साथ अच्छे बनते चले जा रहे थे। चीनी राष्ट्रपति भारत आए थे, भारत के प्रधानमंत्री उस देश में गए थे और लगता था कि दोनों देश विकास के लिए, क्योंकि कहा जा रहा है कि यह सदी एशिया की सदी होने वाली है, तो चीन और भारत जो विश्व की आधी जनसंख्या के बराबर की औकात रखते हैं वे मिलकर काम करेंगे। लेकिन चीन ने फिर गलवान घाटी में धोखा दिया और पीठ पर खंजर से वार किया, जिसमें हमारे कुल एक अधिकारी सहित कर्नल बाबू सहित कुल 20 लोग को जान से हाथ धोना पड़ा, शहीद हुए थे। जबकि चीन की तरफ से, हालाँकि चीन की तरफ से इस बात को बड़े लंबे अरसे से छुपाया जा रहा था, लेकिन यही ऑस्ट्रेलियन न्यूज एजेंसी फिर अमेरिका और बाद में रसिया तास एजेंसी ने जब खुलासा किया कि चीन के भी 41 से लेकर 50 तक के सैनिक मारे गए हैं, तब जाकर चीन की पोल खुली। और फिर अब दो साल बाद फिर यहाँ पर तवांग में जो चीन ने हिमाकत की है, अब की बार भारतीय सैनिक भी तैयार थे और चीन की जैसी कुटाई की है। अब तो भले भारत में कहा जा रहा था और भारत में बैठे ही कुछ लोग, जो वीडियो जारी किया गया या वीडियो जो सोशल मीडिया पर आया, तो भारत में बैठे कुछ लोग जो चीनी समर्थक हैं वही कहने लगे कि ये पुराना वीडियो है, पुराना वीडियो है। लेकिन अब जब ऑस्ट्रेलियन न्यूज एजेंसी ने, ऑस्ट्रेलिया की स्ट्रेटेजिक पॉलिसी रिसर्च ने इस बात को स्टाम्प कर दिया है, इस बात को साबित कर दिया है, तो अब क्या वे लोग किस मुंह से फिर जो भारत में ही बैठे हैं, भारत का खाते हैं, कैसे भारत विरोधी, भारत के सैनिकों के कारनामे पर फिर पर्दा डालने की कोशिश करेंगे। भारत और चीन के बीच एक अच्छी बात है कि एलएसी पर उन्नीस सौ छियानवे में जो समझौता हुआ था, उस समझौते के अंतर्गत यह है कि दोनों देश सीमा पर अपनी अपनी साइड में दो दो तीन तीन किलोमीटर बफर जोन रखेंगे और इस जोन में केवल पेट्रोलिंग के लिए आया जाएगा ताकि दोनों देशों के सैनिक दूरी बनी रहे, आपस में भिड़े नहीं। और साथ ही इन इलाके में कोई वार एक्सरसाइज नहीं होगी, कोई अस्थायी पोस्ट नहीं बनेगा और बिना हथियार के इस एरिया में पेट्रोलिंग की जाएगी। लेकिन गलवान घाटी में इस जो कानून था कि बिना हथियार की पेट्रोलिंग की जाएगी, चीन वहां पर एक अस्थायी अपना पोस्ट बनाना चाहता था और जो भारतीय सैनिक को विरोध करने गए तो जो उनके हाथ में लाठी डंडा था उसमें भी वे कटीला तार इत्यादि लपेट कर आए थे, जिससे 20 भारतीय सैनिकों को शहीद गति को प्राप्त होना पड़ा था। लेकिन अब की बार आप लोगों ने वीडियो में देखा ही होगा कि भारतीय सैनिक भी पहले से ही तैनात थे और कहा जाता था कि इलेक्ट्रिक वाले जिससे सौ लगता है इस प्रकार के डंडे लेकर तैयार बैठे थे और इसी कारण चीन की कुटाई हुई। अब तो चीन की पूरी दुनिया में फजीहत हो रही है कि कैसा चीन देश है जो अपने को सुपर पावर बनने का सपना देखता है और अकेले भारत ने उसका हुलिया बिगाड़ दिया। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद। आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।